नमस्कार दोस्तों मैं हूं निकंज पारिक वर आप देख रहे हैं आपका चैनल इंटीरियर दोस्तों वैसे मेरा ऐसा कोई इंट्रेस्ट नहीं था वीडियो बनाने का लेकिन अभी मैं इंदौर आये हूं और यहां पे एक होटल है होटल पार्क उसमें रुका हूं तो इसमे मैं आपको छोटा से बिल्कुल बहुत फटा-फट वाला टूर कराता हूं तो जिससे आप कभी आप अपने घर में बात्रूम बना रहे हूं तो जरूरी नहीं है पूरी चीज सारी चीज जो यहां लगी हूँ यह वह आप लगा है लेकिन जितना भी आप इंस्पिरेशन ल इस तरीके से MS का या SS का या इस तरीके से जो अनोडाइस करके जो बनाया है वा फ्रेम है इस तरीके से बना सकते हैं थोड़ा सा आपको residential लूक रखना हो तो इस तरीके की यह जो चेर है lounging chairs को revolving बनाया है यह ले सकते हैं या normal chair भी ले सकते हैं और इस तरीके से कोई भी उपर stone लगा सकते हैं या board या कुछ भी जिस तरीके से आपका budget हो जिस तरीकी की planning हो ऐसे एक छोटी सी table बना सकते है ताकि आप घर पे बैठके और यहां पे जैसे उपर काच लगा हुआ ह इस की जगह पर आप थोड़ा बहुत selfs लगा करके अपना सामान वगरे लगा सकते हैं और यह switch point भी यहीं पर लगा सकते हैं सामने इसके तो यह एक extra था फिर लास्ट में कमरा भी दिखा दूँगा आपको एक बातरूम दिखाता हूँ यह ज़्यादा बड़ा बात नहीं है गुस्ते ही यह सामने खतम हो गया लेकिन गुस्ते ही left side में इन्होंने काफी बड़ा सारा यह wash basin का एक counter दिया है जिसमें सारी चीजे रख्यों यह कांच बहुत खूब सुरे सा बड़ा सा कांच लगाया यह एक बड़ा face दिखने वाल आप बोलते हैं इसको 3x 4x glass लगाया यह इसमें आप दाड़ी वगर बनाया या make-up करते हैं इस टाइम बिलकुल closely दिखेगा यह सामने WC लगा दिए इन्होंने और सबसे अच्छी चीज जो मैं बताता हूँ ना wet area और dry area को divide करने के लिए तो यह glass का partisan किया है और यह अंदर चुकि यह hotel है इसके इन्होंने काफ़ी सारी अच्छी premium accessories लगाई है आप लगाएं तो बहुत ही अच्छी वाद बशसे इतनी ज्यादा premium भी नहीं है लेकिन अपने यहाँ पे क्या होता है फ्लोराइड होगर आने के वज़ए से इन सब चीजों का maintenance ज्यादा हो जाता है तो यह लगा सकते हैं और सब यह जो वाल लगाऊ है यह tiles नहीं है यह italian marble है तो जो marble की feel आती है वो आप देख सकते है इसमें थोड़ी कमी है लगाने में लेकिन चलो अच्छी वाल है और एक यह सामने painting लगाई है किसी चीज को hide करने के लिए लगाई है सायद मेरे साथ से इसक भी रख सकते हैं अपन और यह बहुत अच्छे से बनाए हुआ और बहुत बड़ा भी नहीं है मेरे साथ से अभी measurement बताता हूं कितना है यह bathroom अच्छा लगा मुझे और यह रूम का टूर है अच्छा रूम है यह सामने टीवी यूनिट है टीवी यूनिट है बहुत ज्यादा complicated कुछ नहीं है पीछे यह आप यह चाहिए तो wood में या stone में बना सकते हैं यह वाला तो यह back splash है टीवी का बहुत अच्छा है wallpaper लगाया है बिल्कुल sober सा और यह double curtain लगे में सामने यह bed है बहुत सुंदर अच्छा luxurious सा खूब सारे pillows और cushions रखे में और यह bed के पीछे का जो headboard बोल सकते हैं कुछ भी है यह भी घर में करने लाइक है doable है यह दोनों तरफ glass लगाए यह थोड़ा वास्तु का कुछ चक्कर पड़ सकता है इसमें ते सारे लेकिन hotel में लगाना ही पड़ता है और यह जो मैं हमेसा बोलता हो ना दिवार पे अलग अलग creation करके यह wall hangings लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा लगा तो इससे आप देखे का कोई आपको जरूरी ने पूरा सारा आप hotel room जैसा बना सके और यह नीचे wooden flooring लगी हुई है wooden flooring के उपर एक छोटा सा rug रखा हुआ रख के उपर फिर यह bed रखा हुआ बेड कैसा दिखा रखाना सही रहेगा या नहीं रहेगा लेकिन है बड़ा comfortable अभी अच्छा है यह side में कोव लेके यह चारो तरफ यह कोव बनाया है यह भी एक अच्छी चीज है जो आप बिल्कुल सिंपल मिनिमलिस्टिक सी सुंदर शी फॉल्सी लिंग कराना चाहे तो यह भी करा सकते है और हमारी चाय आ गई है तो आप चाय पीते है यह दिवार के corner chip off नहीं हो इसके लिए यह switches बड़ी अच्छी है कौनसे brand की यह नहीं दिख पा रही है नहीं तुम्हां बताता आपको switches अच्छी है यह table top भी italian marble का है यह भी बड़ा अच्छा है यह जो corner है ना खिड़की का पूरा खिड़की का जो यह भी metal से metal की एक layer bend करके लगा करके इसको cover किया है जितने भी corners है ना यह टूटे फूटे नहीं wall paper खराब नहीं हो उसके point of view से यह बहुत अच्छा useful है life ज्यादा रहेगी maintenance कम आएगा दिखा आपको वूटन फ्रोरिंग का state देख लीजा वैसे तो मैंने दिखा दिया था पहले यह center table है और वो पीछे लांजी उसी को match करती भी यह वाड़ी चेर यह भी अच्छी है चेर मुझे उमिद ही वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो एक like दे देना अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे comment कर दीजेगा आप चाहें तो इसको share कर सकते हो और यहां तक आपनी वीडियो को देखा है और इस channel का content आपको अगर अच्छा लगता है तो इस channel को subscribe करने के बारे में भी जरूर सोचिएगा नमस्कार मिलते हैं अगले व्लॉग में जहीं